आज हम आपको फुरूर सोर्बते बनाना बता रहे हैं सबसे पहले हम मैलन सोर्बते बताएंगे यह हैं इसके लिए हमें फ्रोजन मैलन चाहिए हमने मैलन को खर्जो खर्भूजा बोलते हैं उसे हमने चॉप कर लिया और उसको यह तो ओवरनाइट फिरीजर में रख दीजिए या छे साल घंटे आप रख दीजिए फिल्कुल यह देखे क्रिश्टल बिल्कुल होने ज़्याइब जमें होनी चाहिए इस पर बरफ देख से जमरें बिल्कुल सक्त होने चाहिए और हमने सहत लिया एक टीश्पू में इसे डालेंगे और सहर्थ हम साथ में डालके इसको ग्राइंड करें जब तक यह स्मूद पेश्ट ना बढ़िए तब तक हमें इसे पीशना है यह देखिए बिल्कुल यह त्यार है थोड़ा पीशना टाइम लगता है इसको आप या तो ऐसे ही खा लीजिए यह देखे देखे फ्रेंस यह बिल्कुल ऐसे रैडी है आप चाहें तो फ्रीज में रखके भी इससे सेट करके फीन-चार घंते आप रख दीए फ्रीजर में बिल्कुल सैट हो जाया तब भी आप खा सकते हैं यह दिए आप तुरंट खाना चाहते हैं तो इस तरह से आकर यह अब हम आपको वाटरमेलन सोरबते बनाना बताएंगे इसके लिए भी हमें फ्रोजन वाटरमेलन चाहिए इसको भी हमने काटके ओवरनाइट खीजर में रख दिया यह तो आप 6-7-8 गंदे जब तर आपका बिल्कुल क्रिश्टल ना हो जाए बिल्कुल जम ना जाए बिल और सुगर भी ले सकते हैं ही मैं लेकशें हम से बजाने के बनाने की कोशिस कर रहे है कि इसे भी हम मिक्सिट्ड दर में इक पीशे के विल्कुल जब तक स्मूथ पेश्ट ना बन जा है तब तक हम्य इसे पिश करा यहँँ हमाराan बिल्कुल निकालकर दिखाते है कि यह देखे हमारा हेल्दी वाटरमेलन सोर्वते बिल्कु रेडी है आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं या इसे प्रीज में प्रीजर में द्वारा इसे दो तीन-चार घंटे के लिए सेट कर दीजिए तो आप अच्छी तरह से और आप बिल्कु आइस्क्रीम की तरह सेट हो जा है यह मस्क मेलन की आइसक्रीम है और यह वाटर मेलन की एक वाटर मेलन की एक बड़ ट्राइब की दिए यह बहुत हेल्दी आइसक्रीम है